दोस्तों आज हम इस video में एक ऐसा फंगिसाइड के बारे में बात करेंगे जो कि इसको दुनिया का पहला ऐसा फंगिसाइड माना जाता है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं Adama कंपनी का जो न्यू प्रोडक्ट आया है जो कि Mastercop नाम पे आप लोगों को मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। और ये जो फंगिसाइड है इसके अंदर बहुत सारे खास बात दिया गया है, वो आगे जाके आप लोगों को बता रहे हैं कि कैसा इसके अंदर खास बात दिया गया है। उसके साथ साथ A to Z complete information के साथ आज हम इस video में Mastercop के बारे में बात करेंगे, जैसे कि ये क्या है, इसके अंदर क्या केमिकल कंपोजिशन दिया गया है, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, इसका प्राइस कितना है, इसका कैसे हम लोग इसको यूज कर सकते हैं, यानी कि ए टू जेड जानकारी इस video के माध्यम से आप लोगों को शेयर करेंगे। तो बिना किसी देर करके video को चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं Mastercop क्या है। Mastercop एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है जो कि Adama India private limited company ने इसको लॉन्च किया है और ये बिल्कुल नया प्रोडक्ट है, अभी रिसेंटली मार्केट में अवेलेबल हो गया है। और ये जो Mastercop है ये दुनिया का पहला ऐसा फंगिसाइड है, क्योंकि पता है अभी तक जितना कॉपर बेस्ड फंगिसाइड था वो सब पाउडर फॉर्मुलेशन में था, लेकिन Mastercop जो है ये पहला ऐसा फंगिसाइड है जो कि इसको लिक्विड फॉर्मुलेशन में बनाया गया है। तो चलिए जानते हैं आखिर इसके अंदर क्या ऐसा केमिकल कंपोजिशन दिया गया है। तो इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों Copper sulphate जो कि तेईस पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत जो कि एससी फॉर्मुलेशन में मिलता है। एससी फॉर्मुलेशन के मतलब सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट होता है, जो कि सफ़ेद कलर का लिक्विड जो है वो गाढ़े फॉर्म पे आप लोगों को देखने को मिलता है। तो चलिए जानते हैं Mastercop का मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी कि इसको हम लोग जैसे ही किसी भी फसल पर जब प्रयोग करेंगे तो ये किस तरीके से फसल के अंदर काम करता है। तो जैसे कि आप लोगों को तो पहले ही बता चुके हैं कि ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है। जी हाँ, ब्रॉड स्पेक्ट्रम यानी कि एक साथ में जैसे एक से ज़्यादा रोगों को कंट्रोल करता है तो उसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम बोलते हैं। और कॉन्टैक्ट यानी कि क्या होता है, फंगस के संपर्क में जैसे ही कोई भी दवा लगता है तो वही से फंगस कंट्रोल हो जाता है। तो कॉन्टैक्ट फंगिसाइड होने के कारण इसका जो रिजल्ट है वो तुरंत मिल जाता है। लेकिन इसको अगर आप लोग प्रिवेंटिव में स्प्रे करते हैं, यानी कि रोग लगने से पहले अगर एडवांस में इसको स्प्रे करते हैं तो और भी बेटर रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। कोई भी प्रकार की फंगस जनित जो बीमारी होता है उसको ये लगने ही नहीं देता है, और उसके साथ साथ ये बैक्टीरियल जनित जो बीमारी होता है उसको भी ये लगने नहीं देता है, क्योंकि कॉपर बेस्ड जितना भी फंगिसाइड है ये सभी प्रकार की बैक्टीरियल जनित बीमारियों को भी कंट्रोल करता है और उसके साथ साथ फंगस जनित बीमारियों को भी कंट्रोल करता है। और उसके अंदर एक खास बात ये दिया गया है, अगर इसके साथ किसी भी दूसरे फंगिसाइड या फिर किसी भी दूसरे इंसेक्टिसाइड को अगर मिलाते हैं तो भी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था, जितना भी मतलब कॉपर बेस्ड फंगिसाइड था उसके अंदर जैसे ही कोई इंसेक्टिसाइड या फिर कोई दूसरे फंगिसाइड को मिक्स करते थे तो वो मतलब मिक्स नहीं होता था, उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा था। लेकिन इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं, किसी भी फंगिसाइड या फिर किसी भी इंसेक्टिसाइड को बेझिझक मिला सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इसका ब्रांड नेम क्या क्या मार्केट में मिलता है, यानी कि इसके अंदर जो केमिकल कंपोजिशन मिलता है Copper sulphate, वो आखिर अन्य किसी कंपनियों का मिलता है या फिर नहीं मिलता है। तो जैसे कि इसके अंदर जो Copper sulphate मिलता है वो किसी दूसरे कंपनियों के पास अभी तक नहीं है, सिर्फ Adama कंपनी के पास ही है जो अभी आप लोग देख पा रहे हैं। लेकिन कॉपर ऑक्सीक्लोराइड जो है वो पहले से ही बहुत सारे कंपनियों के पास था, जैसे कि ब्लू कॉपर नाम पे था, ब्लाइटॉक्स नाम पे था, धानुकॉप नाम पे था, इस तरीके से बहुत सारे कंपनियों के पास अवेलेबल था। उसके साथ साथ जैसे कि कॉपर हाइड्रोक्साइड था, वो भी कोसाइड 2000 नाम पे आप लोगों को मार्केट में पहले से अवेलेबल मिल रहा था। लेकिन Copper sulphate जो है वो किसी भी कंपनी के पास अभी तक नहीं है, सिर्फ Adama कंपनी के पास ही है जो अभी आप लोग देख पा रहे हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इसको हम लोग कौन-कौन सी फसल पर कौन-कौन सी बीमारियों को कंट्रोल करने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। तो वैसे तो आप लोग इसको किसी भी फसल पर प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसको प्रयोग करने से पहले एक चीज़ों के ऊपर आप लोगों को ध्यान रखना है, तब जाके इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कौन सा ऐसा चीज़ है वो आगे जाके आप लोगों को बता रहे हैं। तो इसको आप लोग किसी भी फसल पर बेझिझक स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन ये जो है ये फंगल जनित बीमारी को तो कंट्रोल करता ही है, उसके साथ साथ बैक्टीरियल जनित बीमारियों को भी कंट्रोल करता है। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं कौन कौन सा फंगल जनित बीमारियों को कंट्रोल करता है। सबसे पहले सार्कोस्पोरा लीफ स्पॉट को कंट्रोल करता है, उसके साथ साथ पाउडर मिल्ड्यू और डाउनी मिल्ड्यू को कंट्रोल करता है, उसके साथ साथ अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट जो होता है उसको भी कंट्रोल करता है। यानी कि ये लगभग सभी प्रकार की फंगस जनित बीमारियों को कंट्रोल करता है। और उसके साथ साथ ये बैक्टीरियल जनित बीमारियों को भी कंट्रोल करता है। जैसे कि अभी धान का सीजन चल रहा है, तो धान के सीजन में जो भी बैक्टीरियल डिजीज लगता है, जैसे कि बैक्टीरियल लीफ स्पॉट लगता है, उसके अलावा बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट लगता है, तो ये सबको भी ये कंट्रोल करता है। और उसके साथ साथ जो बैक्टीरियल विल्ट वगैरह बीमारी होता है उसको भी ये कंट्रोल करके रखता है। लेकिन वो तो हम आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं कि इसको अगर आप लोग प्रिवेंटिव में स्प्रे करते हैं, यानी कि रोग लगने से पहले स्प्रे करते हैं, तो ये जो बीमारी हमने बताया है इसको लगने नहीं देता है। और एक बार लग जाता है तो भी इसको कंट्रोल करता है, लेकिन बैक्टीरियल विल्ट को लगने के बाद ये कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इसको हम लोग कब, कैसे और कितनी मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए, इसको आप लोग कोई भी फसल पर किसी भी स्टेज पर प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग इसको फ्लावरिंग स्टेज में स्प्रे करते हैं तो आप लोगों को फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये एक कॉपर बेस्ड फंगिसाइड है और कॉपर बेस्ड फंगिसाइड अभी तक जितना भी था सभी में फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या देखते हुए आए हैं और इसी में भी आप लोगों को फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या देखने को मिलेगा अगर आप लोग इसको फ्लावरिंग स्टेज में स्प्रे करते हैं तो। तो ये आप लोग जरूर से ध्यान रख लीजिएगा। तो इसका डोज की बात की जाए तो इसको आप लोगों को एक लीटर पानी में 2.5 एम एल यानी कि ढाई एम एल के हिसाब से घोल बनाकर आप लोग छिड़काव कर सकते हैं, बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, इसके साथ किसी भी दूसरे दवा को मिक्स करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो तो आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं। और उसके साथ साथ इसका प्राइस की अगर बात की जाए तो मार्केट में आप लोगों को 100 एम एल का जो प्राइस है वो लगभग आप लोगों को 170 से लेकर के 200 रुपये के अंदर मिल जाएगा, लेकिन रेट अलग-अलग मार्केट में अलग-अलग हो सकता है, उसमें आप लोग ज़्यादा ना ध्यान दें। तो ये था दोस्तों Adama India private limited company का जो न्यू प्रोडक्ट आया है, कॉपर बेस्ड प्रोडक्ट जो Mastercop नाम पे, इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को तो मिल गया होगा। अगर आप लोगों को फिर भी मन में कुछ सवाल है तो नीचे आप लोग कमेंट कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग किसान भाइयों के पास शेयर कर दीजिएगा और अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं।